क्रोध को जीतने का सहज उपाए भूदान यग्य के दिनों की बात है विनोबाजी की पत यात्रा उत्तर प्रदेश में चल रही थी उनके साथ बहुत थोड़े लोग थे मीरा बहन के आश्रम पशी लोग से हम हरिद्वार आ रहे थे विनोबाजी की कमर और पैर में चोट लगी थी उन्हें कुरसी पर ले जाया जाता था पर बीच बीच में वे कुरसी से उतर कर पैदल चलने लगते थे एक दिन जब वे पैदल चल रहे थे तो एक भाई उनके पास आकर बोले बाबा मुझे गुश्सा बहुत आता है, कैसे दूर करूं? विनोबाजी ने कहा बचपन में मुझे भी बहुत गुश्सा आता था में अपने पास मिश्री रखता था जैसे ही गुस्सा आया कि मिश्री का एक टुकड़ा मूँ में डाल लिया गुस्सा काबु में आ जाता था लेकिन गभी-कभी ऐसा भी होता था कि गुस्सा आ जाता था और मिश्री पास में नहीं होती थी तब आप क्या करते थे? उन भाई ने उत्सुक्ता से पूछा विनो बाजी ने कहा तम मैंने सोचा कि ऐसे समय क्या किया जाए सोचते सोचते एक बात ध्यान में आई जब हमारे मन के प्रतिकूल कोई चीज आती है तो हम एकदम उत्तेजित होते हैं यदि पहले क्षण को हम टाल जाएं तो गुस्से को सहज ही जीत सकते हैं हर्श और विशाद से हम तभी अभिभूत होते हैं जबकि उनका पहले क्षण हम पर हावी हो जाता है उस क्षण को टालना शुरू में थोड़ा कठिन होता है लेकिन अभियास से वह बहुत आसान हो जाता है आगे विनोभाजी ने बताया कि इसका उन्होंने खूब अभियास कर लिया बापू को गोली लगी जमना लाल जी का देहांध हुआ किसी ने आकर खबर दी लेकिन उनके मन पर इसका कोई असर नहीं हुआ वे जो काम कर रहे थे करते रहे लेकिन विनोभाजी ने कहा आगे जाकर लगा कि बापू और जमना लाल जी के जाने से कितनी बड़ी क्षती हुई किन्तु पहले क्षंड तो ऐसा रहा जैसे कुछ हुआ ही ना हो